Hello everyone, welcome back to Saksham family और ये है आज का टॉपिक Biospher_reserve। आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। आने वाले समय में ट्वेंटी थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ, ध्यान दीजिएगा, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने की जो प्रोबेबिलिटी है वो मैक्सिमम है, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा। और साथ ही साथ में आप लोगों के लिए मैं इसके बाद जो वेटलैंड एरियाज़ होते हैं यानी आर्द्र भूमि होती है उससे रिलेटेड आपके पास मैं वीडियो लेके आने वाला हूं। तो जो लोग चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, सो that कि आपके जो भी आने वाले एग्जाम हैं उसमें आपको इन वीडियो से हेल्प मिल सके। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। तो Biospher_reserve की हम बात कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको ये समझने की ज़रूरत है कि Biospher_reserve होते क्या हैं। देखिए, नेशनल पार्क सभी ने पढ़े हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी सभी ने पढ़ी है। Biospher_reserve आप इससे कुछ ऐसा मतलब समझ सकते हैं जैसे एक ग्राउंड होता है, ग्राउंड के अंदर यानी जैसे जहाँ पे क्रिकेट खेला जाता है ग्राउंड होता है, पूरा स्टेडियम होता है, ग्राउंड होता है। ग्राउंड के अंदर एक कोर पार्ट होता है। कोर मीन्स जहाँ पे जो बैट्समैन होते हैं वो क्रिकेट खेलते हैं, जिसे हम पिच कहते हैं। तो एक बायोस्फीयर आप समझ सकते हैं कि वो एक ग्राउंड है, उस ग्राउंड के अंदर जो पिच होती है वो आपका नेशनल पार्क हो सकता है या फिर आपकी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हो सकती है। यानी Biospher_reserve के अंदर आपका वाइल्ड लाइफ भी आ जाता है, नेशनल पार्क भी कोर वाले एरिया में आ जाता है। क्लियर? तो ये चीज़ है जो आपको समझने की ज़रूरत है। ऐसा मत समझिए कि ये बिल्कुल कुछ अलग है, वो बिल्कुल कुछ अलग है। हाँ, कुछ इसमें एक कुछ एरियाज़ होते हैं, कुछ बफर एरियाज़ होते हैं, कुछ आपके ऐसे रीजन्स होते हैं जहाँ पे लोग रहते हैं, इनको थ्री कैटेगरीज में हम डिवाइड करते हैं। लेकिन जो कोर वाला पार्ट होता है जहाँ पे बिल्कुल किसी को जाना अलाउड नहीं होता है, तो वो सारा आपका कंप्लीट एक जैवमंडल माना जाता है, उसे पूरा Biospher_reserve कहते हैं। तो होप सो का आपको एक चीज़ तो समझ में आई होगी। अब बात करते हैं, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कौन-कौन सी चीज़ें लिखी गई हैं, आप वो चीज़ें समझिए। इसमें लिखा हुआ है टोटल एटीन। तो India की हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे एटीन Biospher_reserve है, अठारह है, लेकिन हमें अठारह नहीं पढ़नी है, हमें केवल बारह पढ़ने हैं। बारह क्यों पढ़ने हैं? क्योंकि जो ये बारह है वो यूनेस्को के जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट होती हैं, जिन्हें हम बोलते हैं विश्व विरासत में इन्हें शामिल किया गया है। तो पहले दस थे लेकिन अब बढ़ के बारह हो चुके हैं। इसलिए इन बारह में से आपको जो दो याद रखने हैं, जो ग्यारहवां और बारहवां बना है। ग्यारहवां देखिए कंचनजंगा सिक्किम में है, सबसे ऊंचा आएगा कि सबसे टॉप पे जो Biospher_reserve है वो कौन सा है, तो आपका आंसर होगा इसमें कंचनजंगा। इसको सत्ताईस जुलाई, ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जुलाई टू थाउजेंड एटीन में बनाया गया था, सबसे ऊंचा ये है, इसको आपको याद रखना। और जो बारहवां बना है ये बना है पन्ना, ये है आपके एमपी में यानी मध्य प्रदेश में। इसलिए ये दो क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। जो लोग ये याद नहीं कर पा रहे हैं वो लोग एटलीस्ट इन दो को तो याद रख ही सकते हैं, क्योंकि यहीं से आपके पास क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे। सो आप यहाँ पे ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। बाकी आप लोग इसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लें और अपना साथ साथ में जो है रिवाइज करते रहिएगा, क्योंकि मैं वीडियो बहुत शॉर्ट बनाऊंगा जिससे आपको भी प्रॉब्लम नहीं होगी और आप लोग इजीली इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। अब देखिए मैंने आपको क्या बताया, अठारह है, लेकिन अठारह में से आपको केवल बारह पढ़ने हैं। बारह में से भी जो दो हैं वो बिल्कुल नए बने हैं, कंचनजंगा और पन्ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको ये याद रखना है। बाकी यहाँ पे देखिए हिमाचल, ये कोल्ड डेजर्ट, अगर किसी को याद हो तो ये ऑलरेडी एग्जाम में पूछा जा चुका है कि कोल्ड डेजर्ट कहाँ पे है, ये एग्जाम में पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन।
इसी टाइप से उत्तराखंड से सभी को पता होना चाहिए। सिक्किम, कंचनजंगा ऑलरेडी मैंने ये चीज़ें आपको बता दी हैं। मेघालय, नोकरेक, जिसको थोड़ी बहुत ज्योग्राफी की नॉलेज है, जिसको थोड़ी बहुत जो आपके प्लेसेस हैं, अगर उनकी नॉलेज आपको है तो ईजिली आप इसमें कोई बहुत प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, आप इसे ईजिली कर सकते हैं। सुंदरवन वेस्ट बंगाल सभी लोग जानते हैं, सुंदरवन का डेल्टा सभी ने पढ़ा होगा बचपन से लेकर आज तक, तो ये भी ईजिली आपको याद रख सकता है। छत्तीसगढ़ देख लीजिए, अचन अचनकमार या अचनकमार अमरकंटक, तो इससे भी आप याद रख सकते हैं, छत्तीसगढ़ को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। पंचमड्डी मड्डी ये आपका एमपी में है। सिमलीपाल उड़ीसा में है, याद रहना चाहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगस्तमलाई तमिलनाडु और केरल, क्लियर, तो ये आपको याद रखना है। मन्नार की खाड़ी, ये मन्नार की खाड़ी में ये बे ऑफ मन्नार जिसे हम कहते हैं। नीलगिरी तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, इसमें ये फैला हुआ है, पूरा Biospher Reserve है, ये तीन जगह फैला हुआ है। ग्रेट निकोबार, ये निकोबार जो आपके आइलैंड हैं, द्वीप समूह है, तो ये उसका ही एक पार्ट है, या ग्रेट निकोबार उसमें आपका आ जाएगा। तो इसमें ये दो चार चीज़ें हैं जो आपको बस थोड़ा सा ध्यान रखना है। जो दो चीज़ें हैं इंपॉर्टेंट है, कंचनजंगा और पन्ना, ये बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं Biospher Reserve, इसलिए मैं आपको ये सारी चीज़ें बता रहा हूँ। अदरवाइज अदरवाइज जैसे हम टाइगर रिजर्व की बात करें फोर्टी टू फोर्टी थ्री है, उसके लिए भी वीडियो लेके आऊँगा, लेकिन वेटलैंड सबसे इंपॉर्टेंट है। इससे पहले वाली जो वीडियो अपलोड की गई थी उसे ज़रूर देख लें, जिन्होंने वो लोग जिन्होंने वो वाली वीडियो नहीं देखा है जिसमें सारे प्रोजेक्ट बताए गए हैं, क्योंकि एटलीस्ट वो तो आप लोग याद कर ही सकते हैं। तो होप सो कि आपको ये वाला जो वीडियो है यहाँ से आपको क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे, इसलिए ये वीडियो को या जो इसका स्क्रीनशॉट ले लें और इसे याद कर डालें। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे हम एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks to all.